यदि आप भी वर्तमान में क्लास टेंथ में स्टडी कर रहे हैं तो आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए हम लोग एक शॉर्ट वीडियो सीरीज मैथ का चला रहे हैं। उसके बाद आपको डेली मतलब कि मॉर्निंग में एक वीडियो क्लास आपके लिए अपलोड अपडेट कर दिया जाता है। इस क्रम में मैथ का लगातार क्लास आ रहा था, आप लोग का डिमांड था कि साइंस का भी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की तैयारी कराइए। तो चलिए साइंस का आज एक महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव model paper की हम लोग चर्चा करेंगे। आप जानते हैं साइंस में अस्सी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाएगा, चालीस का जवाब आपको देना है। आज के क्लास में हम लोग चालीस उस महत्वपूर्ण प्रश्न की चर्चा करेंगे जो इस साल के आपके परीक्षा के लिए प्रथम और द्वितीय पाली दोनों परीक्षा के लिए संभावित और गेस प्रश्न है। तो एक एक प्रश्न का आपको कभी भी क्लास को देखें आंसर दीजिएगा। अगर सभी प्रश्न का आपको आंसर मालूम है तो समझिए आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल विकसित होगा कि आपको आपको तैयारी जो है आपका सही दिशा में जा रहा है। अगर किसी भी प्रश्न का उत्तर गलत होता है तो आपको पहले तो जो मैं सही उत्तर बताऊंगा आपको याद कर लेना है। अगर मान लीजिए उसके बाद आपको क्या करेंगे तो उसके बाद जिस भी चैप्टर से प्रश्न रहेगा साइंस का उस चैप्टर को जरूर ध्यान से एक बार और रिवीजन कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं, एक एक प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। ठीक है, चालीस महत्वपूर्ण प्रश्न होगा साइंस से, इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में, जैसा कि एग्जाम में प्रश्न आता है बिल्कुल उसी लेवल का प्रश्न। चलिए पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे यहाँ पे आ गया, उत्तर देने का प्रयास करेंगे सही विद्यार्थी। प्रश्न देखिए आपसे क्या कह रहा है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है। ठीक है, यहाँ पे देखिए the focal length of a concave mirror of its radius of curvature is, कह रहा है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है। तो किसी भी दर्पण की फोकस दूरी आपसे पूछे एफ, तो क्या होता है, कहेगा सर आर बाटा टू होता है, मतलब वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। चाहे वो दर्पण गोलीय दर्पण में हम लोग पढ़ते हैं, मतलब अवतल हो या उत्तल हो, तो यहाँ पे करें कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की क्या होगी, देखिए एक बाटा दो मतलब आधी होगी, हाफ होगी। ठीक है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। वहीं पूछता है कि अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की, तब कहते दोगुनी होती है। ठीक है, तो पहला का ऑप्शन बी जो भी विद्यार्थी आंसर दे रहे हैं आपका उत्तर बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा नंबर प्रश्न देखिएगा क्या कह रहा है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने पर कौन सा दृष्टि दोष होता है। यहाँ पे इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए प्रश्न है, जल्दी से बताएंगे। अगर नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं निकट दृष्टि दोष हुआ है। फोकस दूरी बढ़ जाता है तो दूर दृष्टि दोष हुआ है। तो निकट दृष्टि दोष मायोपिया के नाम से भी जिसे जानते हैं, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, दूसरा का सही उत्तर क्या है, ऑप्शन ए। याद करते चलिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। आप जानते हैं निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति सिर्फ नजदीक स्थित वस्तुओं को देख पाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है आपसे कि लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, जब शॉर्ट सर्किट लगता है तो विद्युत धारा का मान क्या होता है, तो बहुत अधिक बढ़ जाता है। दो तरह के मतलब कि हम लोग पढ़ते हैं जो दो तरह के खतरा हो सकता है घरेलू वायरिंग में, एक शॉर्ट सर्किट जिसमें विद्युत धारा का मान अधिक हो जाता है, एक होता है ओवरलोडिंग जिसमें विद्युत धारा का मान बिल्कुल कम हो जाता है। ठीक है, तो जब भी शॉर्ट सर्किट पूछेगा लघु पतन तो बहुत अधिक बढ़ जाता है। कहां पे दिया गया, वेरी हाई, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा।
यही पूछता अति भारण अर्थात कि ओवरलोडिंग, तब कहते बहुत कम हो जाता है। तो तीसरा का सही उत्तर याद रखेंगे ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए याद करते चलिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। कह निम्नलिखित में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं होता है? ये प्रश्न मतलब कि कई बार पूछा गया कि किस फार्मूला से इसमें से हम लोग विद्युत शक्ति को नहीं निकाल सकते हैं। देखिए आई स्क्वायर आर से निकाल सकते हैं तो ये होगा नहीं, क्योंकि पूछा है नहीं। वी आई से तो निकालते हैं वी स्क्वायर बटा, लेकिन I R square से निकालते हैं नहीं, आई स्क्वायर आर से निकालते हैं, तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। देख लीजिएगा ध्यान से, चार का सही उत्तर है ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे इंग्लिश मीडियम वाले छात्रों के लिए भी प्रश्न होगा, सेम प्रश्न है, देख लीजिए ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। पांच नंबर प्रश्न थोड़ा सा देखेंगे ध्यान से। कह रहा है प्रश्न आपसे, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तित किया जाता है। अभिनेत्र लेंस की फोकल लेंथ में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? जल्दी से आप लोग पहले उत्तर दीजिए तब मैं सही उत्तर आपको बता रहा हूं, जल्दी से बताएंगे। तो पक्षांबी मांसपेशियों के द्वारा अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तित किया जाता है, मतलब परिवर्तन किया जा सकता है। तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। छठा नंबर आपसे क्या कह रहा है, प्रश्न पूछा आपसे कि विद्युत मोटर परिवर्तित करता है, इलेक्ट्रिक मोटर्स कन्वर्ट्स। जल्दी से बताइए, जल्दी से आप लोग उत्तर सोचेंगे। छठा का सही उत्तर क्या होगा कि विद्युत जो मोटर है वो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है, ये आपसे पूछा। और विद्युत मोटर काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसका सचित्र वर्णन करे, कार्य चित्र से खूब प्रश्न पूछा जाता है। तो छठा का सही उत्तर क्या हो जाएगा, electric energy into mechanical energy, बिल्कुल सही। अर्थात कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, विद्युत मोटर वह युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, ऐसा आप याद किए होंगे, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न सात नंबर, काफी आसान टाइप प्रश्न है। कह रहा है इसमें से विद्युत बल्ब के फिलामेंट में किस तत्व का उपयोग होता है, which element is used in filament of electric bulb, ये आपसे पूछ रहा है। तो क्या होगा सही उत्तर, कहिएगा सर टंगस्टन होगा, बिल्कुल सही। टंगस्टन का उपयोग हम लोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट में करते हैं। तो सात का सही उत्तर याद रखेंगे, ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखिएगा यहाँ पे आठ नंबर कह रहा है आपसे प्रश्न कि एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा इसको मैं बड़ा कर रहा हूं, तब तक आप लोग उत्तर देंगे। एक साधारण प्रिज्म जो है कितने सतहों से घिरा रहता है, how many faces of a simple prism is bound. कर एक साधारण प्रिज्म कितने सतह से घिरा रहता है, जल्दी से बताएंगे। आठ का सही उत्तर क्या होगा, सही विद्यार्थी आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो जो भी विद्यार्थी करे सर पांच सतह से, आपका उत्तर बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, नौ नंबर।
कह रहा है प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के बराबर हो तो वह दर्पण होगा। मतलब यू मतलब कि प्रतिबिंब का जो आकार है वो हमेशा वस्तु के बराबर आ रहा है, ठीक है, और मतलब कि जितना बड़ा पर वस्तु उतना बड़ा प्रतिबिंब, तो कौन सा दर्पण होगा आपसे पूछा जा रहा है। तो आप जानते हो ये मतलब कि क्रिया हमेशा चाहे कितना मतलब कि कोई भी दर्पण ले कितना भी फोकस दूरी बढ़ाए घटाए, लेकिन आकृति उतना ही रह रहा है। तो ये घटना किसमें संभव है? प्लेन मिरर में, समतल दर्पण में, ठीक है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। और ये लेटरल इन्वर्सन दर्शाता है, पार्श्व परिवर्तन। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे दस नंबर। कह रहा है आपसे कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो हम लोग पढ़ते हैं उसका खोज किसने किया था? ऑप्शन है मैक्सवेल ने, कि फैराडे ने, कि एम्पियर ने, कि फ्लेमिंग ने। चलिए बताएंगे दस नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो कहेगा सर ये फैराडे ने खोज किया था, तो ऑप्शन बी पे दिया गया है, इसलिए ऑप्शन बी। देखिए सभी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए, इसलिए सभी प्रश्नों का उत्तर दीजिए, नहीं मालूम है तो जरूर याद कर लीजिएगा। कभी भी क्लास को देखा आपको जरूर इन सभी प्रश्नों का आंसर मालूम होना चाहिए। तो क्या सही उत्तर है? फैराडे ने, तो दस का ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न, ग्यारह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। कह रहा है प्रश्न आपसे कि आकाश का रंग आप जानते हैं नीला प्रतीत होता है, क्यों? ठीक है, the colour of sky appears blue because of, तो इसका पीछे का कारण क्या है आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा थोड़ा सा इसको मैं इस साइड कर रहा हूं ताकि आपको पूरा ऑप्शन क्लियर दिखाई दे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा चलिए अब आपको दिखाई दे रहा होगा, जल्दी से बता देंगे आकाश का रंग नीला क्यों प्रतीत होता है। अब पूरा ऑप्शन आपको शो कर रहा है। अब बताइए ग्यारह नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, ठीक है। तो ग्यारह का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखिएगा बारह नंबर कह रहे सामान्य नेत्र की अधिकतम दूरी, ठीक है, अधिकतम दूरी आपसे पूछ रहा है कि अधिकतम दूरी क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है, मतलब कितना दूरी तक हम लोग देख सकता है एक सामान्य नेत्र। तो आप जानते हैं अधिकतम पूछता है तो अनंत, और न्यूनतम पूछेगा तो क्या होता है पच्चीस सेंटीमीटर। मतलब मानव नेत्र का, एक स्वस्थ नेत्र का परास कितना होता है पच्चीस सेंटीमीटर से लेकर और अनंत तक, ठीक है। तो अनंत आपका बारह का ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तेरह नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक है। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है? तो आप जानते हैं लेंस की क्षमता, तो लेंस की क्षमता से मान मान लीजिए पी से सूचित करते हैं, ऐसे भी पी से ही सूचित करते हैं, तो ये उसके फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है। तो ये एक, और ये अपना फोकस दूरी मीटर में मापते हैं तो इसलिए मीटर इनवर्स, और इसे डाइऑप्टर भी बोलते हैं। तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक मीटर इनवर्स या डाइऑप्टर, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। कितना नंबर प्रश्न है? तेरह नंबर, देख लीजिए ध्यान से, तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा, उत्तर देंगे। कह रहा है आपसे एक रिएक्शन दिया है, करे कि इसमें जो है किसका उपचयन हो रहा है, ऑक्सीडाइज्ड कौन हो रहा है, तो जिसमें ऑक्सीजन बढ़ रहा होगा। देखिए किसमें बढ़ रहा है, तो यहाँ पे H2 है और यहाँ पे हो गया H2, oxygen बढ़ गया, तो इसी का क्या हो रहा है, उपचयन, मतलब ऑक्सीडाइज्ड यही हुआ। तो कहाँ पे दिया गया H2, option B पे, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर है चौदह नंबर प्रश्न का। देख लीजिए, क्लियर आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे सोडियम की संयोजकता क्या है, what is the valency of Na sodium. तो सोडियम का परमाणु संख्या आपको मालूम होना चाहिए, Na कितना होता है, कहेगा सर ग्यारह होता है, बिल्कुल सही। वैलेंसी कैसे इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे, दो आठ दस एक ग्यारह, कितना संयोजकता है, एक। ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर समझ चुके हैं, ऑप्शन ए पंद्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। ऐसे ही ऐसे ही प्रश्न मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में आएंगे और इजी जी टाइप प्रश्न जो हम लोग क्लास से रहेगा वही चालीस बनाकर आपको चालीस ऑब्जेक्टिव सुनिश्चित कर लेना है। तो पंद्रह का ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है आपसे एल्केन का सामान्य सूत्र, एल्केन का जनरल फॉर्मूला सामान्य सूत्र क्या होता है, यही सोलह नंबर प्रश्न में आपसे पूछा गया है। तो C N H two N plus two. देखिए एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, ये तीन फार्मूला आपसे जरूर पूछा जाएगा, इसको याद रखिएगा। सोलह का ऑप्शन सी, तीनों में से कोई एक जरूर आपके पेपर में रहेगा। चलिए देखिए पूछा था general formula of alkene is, तो सी एन एच टू, देख लीजिए स्पेलिंग है alkane, C N H two N plus two. कह रहे आपसे कि उदासीन विलयन का पीएच मान होता है, what is the pH value of neutral solution. उदासीन विलयन का देखिए पीएच स्केल जो लॉरेंस के द्वारा खोज किया गया था उसमें इसी तरह रहता है, सात जो रहेगा उदासीन, सात से आगे बढ़ेंगे अम्लीय, मतलब कि सात से आगे बढ़ेंगे सॉरी क्षारीय होता है, और सात से कम जो होगा वो क्या होगा, अम्लीय होगा। तो सात उदासीन विलयन तो सात के बराबर, ऑप्शन सी सही उत्तर है। सात से अधिक तो क्षारीय होता, सात से कम तो अम्लीय होता। क्लियर समझ चुके हैं। सत्रह का क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़े, अठारह नंबर प्रश्न देख लीजिए ध्यान से। फिर आपसे कि आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं, देखिए यहाँ पे है how many groups, ठीक है, आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं आपसे प्रश्न पूछा गया है, तो अठारह ना होते हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी अठारह का सही उत्तर है। देख लीजिए अठारह नंबर प्रश्न है, आंसर भी अठारह ही हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न उन्नीस नंबर, ध्यान से देखते चलेंगे और याद करते चलिएगा। कह रहा है आपसे कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है, इसमें से कौन नॉन मेटल है जो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, ये आपसे पूछा गया है। तो ये बउआ टाइप प्रश्न है, ग्रेफाइट, क्या हो जाएगा ग्रेफाइट, ऑप्शन बी सही उत्तर है। ठीक है, देखिए धातु तो सभी विद्युत के सुचालक होते हैं, कह रहे कौन सा अधातु है जो विद्युत का सुचालक है, तो ग्रेफाइट। तो उन्नीस का सही उत्तर आपका ऑप्शन बी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर प्रश्न कह रहा है आपसे what is carbon, carbon क्या है, तो carbon is a non metal, carbon अधातु है। ठीक है, ऑप्शन बी आपका फिलहाल बीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। ध्यान से देख लेंगे, बीस का क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आने जा रहा है, करें आपसे कि निम्न में से कौन जो है दुर्बल अम्ल है। देखिए यहाँ पे प्रश्न है, which of the following is a weak acid, कौन दुर्बल अम्ल है। तो अम्ल जो होते हैं एसिड वो दो प्रकार में बांटकर हम लोग पढ़ते हैं, एक होता है सबल या प्रबल अम्ल, एक होता है दुर्बल अम्ल। अम्ल दुर्बल या मतलब कि सबल कैसे बताते हैं, तो उसमें कितना H प्लस आयन है, जल में घुलकर कितना H प्लस आयन दे रहा है। अगर मान लीजिए अधिक मात्रा में H प्लस आयन दे रहा है तो सबल या प्रबल अम्ल है, अगर कम मात्रा में दे रहा है तो वीक एसिड है, दुर्बल अम्ल है। अब देखिए इसमें से कौन सबसे कम मात्रा में देगा, तो C H three C double O H, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। यही क्या है, दुर्बल अम्ल का उदाहरण है, तो इसका याद रखेंगे ऑप्शन डी। चलिए बाईस नंबर प्रश्न कह रहा है पोटेशियम के का परमाणु संख्या, जैसे मान लीजिए सोडियम का हम लोग लिख रहे थे ग्यारह, उसी तरह पोटेशियम का परमाणु संख्या कितना होता है आपसे पूछा गया, तो उन्नीस होता है, बिल्कुल सही, के कितना होगा उन्नीस होगा, तो ऑप्शन ए सही उत्तर है। ध्यान से देख लीजिए, पोटेशियम पूछा है तो बिल्कुल सही उत्तर है ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आने जा रहा है तेईस नंबर प्रश्न, ध्यान से देखेंगे। अगर निम्न में मुख्यतः कौन जो है बायोगैस है, इसमें से कौन मुख्यतः बायोगैस है, देखिए विच फॉलो करे which of the following is mainly biogas, तो मीथेन होता है, कहां पे दिया गया सी एच फोर पर, तो याद रखिएगा ऑप्शन बी आपका तेईस का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से जल्दी जल्दी देखते चलिएगा। कह रहा है प्रश्न अगला कि ये तो काफी आसान टाइप प्रश्न है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र, the which what is the chemical formula of common salt, तो N A C L sodium chloride क्या है, रासायनिक सूत्र है आपका साधारण नमक का, तो ऑप्शन आपका बी क्या है यहाँ पे देख लेंगे ध्यान से, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, NaCl। देख लीजिए एक बार प्रश्न पूछा था कि साधारण नमक का रासायनिक सूत्र बताइए, तो NaCl सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे पच्चीस नंबर। अरे किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं, तो किसी अभिक्रिया में जो पदार्थ भाग लेते हैं वो अभिकारक अर्थात कि रिएक्टेंट, और जो बनता है वो प्रतिफल अर्थात कि प्रोडक्ट। ठीक है, जैसे मान लीजिए ए और बी आपका भाग लेकर सी बना रहे हैं, तो ये बी आपका क्या है, तो ये रिएक्टेंट है, अभिकारक है, और ये क्या है आपका प्रतिफल है, प्रोडक्ट है, उत्पाद है। तो ऑप्शन सी पच्चीस नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखेंगे छब्बीस नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। करे कौन शून्य वर्ग का तत्व है, which of an element of group zero, शून्य वर्ग का तत्व कौन है आपसे पूछा जा रहा है। कितना नंबर प्रश्न है, छब्बीस नंबर। तो शून्य वर्ग के तत्व जिसे मतलब कि जिसमें हम लोग बोलते हैं अक्रिय गैस, जो अक्रिय तत्व होते हैं इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की संख्या पूर्ण होती है, जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेते। तो helium, neon, argon, krypton, xenon ये सभी हैं, तो हीलियम दिया है तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। देख लीजिए प्रश्न आपके स्क्रीन पे है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं आपसे कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? तो स्वपोषी पोषण आप जानते हैं पेड़ पौधों में पाया जाता है, तो आपका प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल CO2 and water ये भी जरूरी है, बिल्कुल सही। फिर आपका सूर्य का प्रकाश चाहिए, सनलाइट भी चाहिए, क्लोरोफिल भी चाहिए, बिल्कुल सही, तो इसलिए तो ऑप्शन डी दिया गया है, ऑल ऑफ these, तो ऑप्शन डी सही उत्तर है तो आपके 27 नंबर प्रश्न का। देख लीजिए ध्यान से। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखेंगे 28 नंबर। करें इनमें से कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है, मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कौन भाग लेता है, ये आपसे पूछा जा रहा है, कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है, तो पत्ती जो लीफ है वही है, ऑप्शन सी सही उत्तर है, ठीक है, ऑप्शन सी। और यहाँ से पूछता है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया में गैसों का आदान प्रदान किससे होता है, तो उनके रंध्र के द्वारा। फिलहाल 28 का ऑप्शन सी याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए 29 नंबर भी कई बार पूछा गया प्रश्न है। कह रहा है प्रश्न आपसे, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? लीवर है, ठीक है। यहाँ पे देखिए the largest gland of human body is liver, अर्थात कि यकृत, हिंदी में यकृत है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर है 29 नंबर प्रश्न का, बिल्कुल राइट उत्तर है आपका ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे 30 नंबर। करें आपके पादप में जाइलम के लिए उत्तरदायी है, जाइलम का कौन सा कार्य होता है? तो जल का वहन करना, ठीक है। दिखाई आपको दे रहा होगा, थोड़ा सा इसको मैं छोटा करूंगा यहाँ पे तक आपको दिखाई दे। चलिए अब क्लियर आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे देख लीजिए। तो पादप में जाइलम के लिए क्या उत्तरदायी है? तो जल के वहन के लिए। जाइलम जो है वो जल का वहन करता है, और वहीं पे फ्लोएम पूछता है तब हम कहते हैं ऑप्शन बी, मतलब भोजन का वहन करता है। यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए, अर्थात जाइलम जो है आपका जल का वहन करता है। कितना नंबर प्रश्न था? तीस नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। जितने विद्यार्थी देख रहे हैं आंसर जरूर देते चलिएगा, जिस भी प्रश्न पे आपको डाउट होगा उसको याद कर लीजिएगा, जिसका भी आपका उत्तर गलत हो रहा है, क्योंकि मैं बिल्कुल सही उत्तर आपको बता रहा हूं ताकि यहाँ से आप याद करें तो एग्जाम में आए तो वहां पे आपसे गलती नहीं हो। अब देखिए यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा। कह रहे हैं आपसे कि एक कोशिकीय शैवाल में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो विसरण द्वारा होता है, ठीक है, याद रखेंगे डिफ्यूजन द्वारा। तो ऑप्शन सी इकतीस नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, मछली के हृदय में कितने कोष्टक होते हैं? तो सर दो चैम्बर होते हैं। देखिए यहाँ पे पूछा है chambers in the heart of the fish, तो दो हो जाएगा ऑप्शन ए। वहीं पे मनुष्य पूछता है तो कितना होता है? चार होता है। तो फिलहाल बत्तीस का सही उत्तर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिएगा तैंतीस नंबर भी कई बार पूछा गया है कि which is formed after breakdown of amino acid, amino अम्ल के विखंडन से क्या बनता है? और ये लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछ, पूरा विस्तार से पूछता है आपसे कि अमीनो अम्ल का विघटन का पूरा वर्णन करें। तो अमीनो अम्ल के विघटन में क्या क्या बनता है? सीओ और एन एच थ्री बनता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और अमोनिया एन एच थ्री।
तो बी और सी दोनों हो जाएगा, बी एंड सी बोथ, ठीक है। तो ऑप्शन डी पे इसलिए ऑप्शन दिया गया है, तो यही सही उत्तर है। चलिए क्लियर देख लीजिए एक बार, प्रश्न याद कर लीजिए पढ़कर। तो तैंतीस का सही उत्तर क्या है? ऑप्शन डी। आगे बढ़े, चौंतीस नंबर प्रश्न ध्यान से देखेंगे, फिर से तैंतीस नंबर देख लीजिएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न देखिए, कह रहे ऑक्सीन है, ऑक्सीन क्या है? तो ऑक्सीन यहाँ पे आप जानते हैं एक हार्मोन है, ठीक है। ऑक्सीन क्या है? हार्मोन है। तो ऑक्सीन एक हार्मोन है, option A, auxin is a hormone, option A सही उत्तर है आपके चौंतीस नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आने जा रहा है पैंतीस नंबर, ध्यान से देखेंगे। कह रहा है प्रश्न आपसे कि एक नर हार्मोन है, इसमें से नर हार्मोन कौन सा है? तो आप जानते हैं कि मेल हार्मोन में टेस्टोस्टेरोन सबसे प्रमुख नर हार्मोन है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर है पैंतीस का, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन क्या है? सबसे प्रमुख नर हार्मोन है, तो ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। करें इनमें कौन जो है अलैंगिक जनन की विधि है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन मेथड इसमें से कौन सा है, आपसे पूछा गया है। दो तरह के विधि हम लोग पढ़ते हैं, लैंगिक जनन अलैंगिक जनन। ऐसे दोनों में तो पर्याप्त अंतर आपसे पूछा, लेकिन मोटा मोटी अंतर क्या है कि लैंगिक जनन में मेल फीमेल होगा और अलैंगिक जनन में इसकी कोई आवश्यकता नहीं, मोटा मोटी अंतर, ठीक है। छत्तीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर दीजिए। तो कौन सा अलैंगिक जनन की विधि है? विखंडन भी है, मुकुलन भी है, द्विखंडन भी है, बिल्कुल सही, तो इसीलिए ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। करे पराग कोश में होता है, पराग कोश में पराग कण होता है, तो ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी सही उत्तर है। ध्यान से याद करते चलिएगा, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े, ध्यान से देख लीजिए। अगला प्रश्न देखिएगा, करे आपसे कि अनुवांशिकी गुणों का संदेश होता है, अनुवांशिकी गुणों का संदेश कौन होता है? डीएनए होता है, ठीक है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। क्या हो जाएगा? डीएनए अणुओं में अनुवांशिकी गुणों का संदेश होता है। डीएनए टेस्ट इसलिए होता है कि अनुवांशिकी मिलान के लिए आप जानते हैं। ऑप्शन ए अड़तीस का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न देखेंगे थर्टी नाइन नंबर। कह रहे हैं आपसे कि किस वैज्ञानिक को फादर ऑफ जेनेटिक्स अर्थात कि अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है? Name of the scientist who is known as the father of genetics, ये आपसे पूछा जा रहा है, आप लोग उत्तर देंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ग्रेगर जॉन मेंडल। किसे कहा जाता है? ग्रेगर जॉन मेंडल को, तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। देख लीजिए ऑप्शन बी बिल्कुल राइट उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चालीस नंबर प्रश्न। कह रहा है हाइड्रिला पौधों में रंध्र कहाँ पाया जाता है? तो हाइड्रिला पौधों में रंध्र नहीं पाया जाता, ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं रंध्र का काम क्या है, गैसों का आदान प्रदान करना, और हाइड्रिला चूंकि पौधा मतलब कि समुद्री पौधा है, जलीय पौधा है, इसलिए इसमें रंध्र नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन डी आपका 40 नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। अब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि 40 में से आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ। जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको गलत हुआ है याद जरूर कर लीजिएगा। अगला क्लास आप किस विषय का चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।